Hello everyone, welcome to my YouTube channel. इस टाइम पे हिमाचल प्रदेश में सभी को क्लास थ्री भर्तियों का इंतज़ार है, किसी को रिज़ल्ट का इंतज़ार है, किसी को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का इंतज़ार है, किसी को ज्वाइनिंग का इंतज़ार है, तो किसी को नई वैकेंसीज़ का इंतज़ार है। और यहाँ पे हम बात करने वाले हैं न्यू Contract Policy के बारे में। तो हिमाचल में जो क्लास थ्री की भर्तियाँ, जो नई एडवर्टाइजमेंट जो कि एच पी एस एस सी ने निकाली थी और हिमाचल प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन उनको री एडवर्टाइज़ करने वाला था, जहाँ पे हमें सबसे पहले कंडक्टर की एडवर्टाइजमेंट देखने को मिली और उसके बाद कोई भी एडवर्टाइजमेंट नहीं आई। तो ये जो एडवर्टाइजमेंट रुकी हुई है इसका रीज़न है Contract Policy. तो यहाँ पे Contract Policy में बदलाव होने वाले हैं और इसके लिए जो अप्रूवल है वो तेरह अप्रैल को कैबिनेट की तरफ से दे दिया गया था और यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा टाइम हो गया, लेकिन जो रूल्स हैं वो अभी तक उनकी नोटिफिकेशन नहीं हो पाई है। तो यहाँ पे जो रूल्स हैं तो उसमें क्या है कि कॉन्ट्रैक्ट के दौरान दो चीज़ों में बदलाव होने वाला है, एक तो कॉन्ट्रैक्ट पीरियड का और एक बदलाव होने वाला है कॉन्ट्रैक्ट के दौरान जो सैलरी सिस्टम रहता है उसमें, ठीक है। तो अभी जो क्लास थ्री की भर्तियाँ रुकने का टोटली रीज़न है वो Contract Policy है, क्योंकि H P S S C Hamirpur ने जो एडवर्टाइजमेंट निकाली थी जिसमें बहुत सारे पोस्ट कोड थे, अब वो सारे पोस्ट कोड के जो एग्ज़ाम होंगे वो न्यू Contract Policy के तहत होंगे और जो पेंडिंग वगैरह जो भी रिजल्ट है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है, वो वो जो पहले Contract Policy मतलब जो थी उस हिसाब से ही होंगे। तो यहाँ पे जो कार्मिक विभाग है और वित्त विभाग है उन दोनों को जो है वो यहाँ पे ये जो न्यू Contract Policy है इसमें जो बदलाव होना है तो उसका जिम्मा इनके पास है। जहाँ पे क्या होना है कि कार्मिक विभाग देखेगा कि जो कॉन्ट्रैक्ट पीरियड है उस दौरान क्या सिस्टम यहाँ पे सरकार चाहती थी। मतलब ये इस टाइम तो ये चीज़ें कॉम्प्लिकेटेड है, लेकिन ये चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ कि जैसे कॉन्ट्रैक्ट पीरियड है तो कॉन्ट्रैक्ट पीरियड तो कम होगा नहीं, अभी इस टाइम पे कॉन्ट्रैक्ट पीरियड है दो साल का, ठीक है। तो यहाँ पे दो चीज़ें होगी, या तो कॉन्ट्रैक्ट पीरियड बढ़ेगा या तो ऐसा होगा कि कॉन्ट्रैक्ट पीरियड जो रहेगा वो फिक्स नहीं रहेगा। दो साल का मतलब फिक्स नहीं है कि सिर्फ दो साल का ही आपको कॉन्ट्रैक्ट पीरियड होगा और उसके बाद आपको सरकार अपनी मन मर्जी से आपको रेगुलर करेगी। तो ये दो चीज़ें आपको देखने को मिल सकती हैं। बाकी रही बात कॉन्ट्रैक्ट के दौरान सैलरी की, तो इस टाइम पे सिक्सटी परसेंट रहती है जो बेसिक सैलरी होती है उसकी कॉन्ट्रैक्ट के दौरान आपको सैलरी दी जाती है। लेकिन उसमें भी एक चीज़ निकल के आई है कि सरकार ऐसा चाहती है कोई कुछ ऐसी पोस्टें होती हैं जहाँ पे काम बहुत कम होता है, तो वहाँ पे सरकार चाहेगी कि जो सैलरी है वो हम अपने हिसाब से देंगे। और ये चीज़ें क्या होंगी कि हर एक पोस्ट के R R and P rules में इंक्लूड करवा दी जाएंगी। फिर क्या है कि सरकार टाइमली जो है वो नोटिफाई करती रहेगी, अपने हिसाब से चीज़ें सेट करती रहेगी। तो ये बदलाव हो सकते हैं। बाकी अभी कुछ आइडिया नहीं है कि कब ये रूल्स आउट होंगे, लेकिन जब भी ये रूल्स आउट होंगे उसके बाद क्या होगा कि ये जो फाइल होगी, मतलब ये जो नोटिफिकेशन होगी, ये जाएगी हर एक डिपार्टमेंट के पास और हर एक डिपार्टमेंट को ये रूल्स अडॉप्ट करने होंगे। फिर वो इन रूल्स को अडॉप्ट करेंगे और नोटिफिकेशन जारी करेंगे। फिर हर एक पोस्ट जो भी उस डिपार्टमेंट के अंडर जो है वो पोस्ट रहती है उसके आर एन पी रूल्स में ये चीज़ें इंक्लूड करवाई जाएंगी। फिर उसके बाद नई भर्तियों की जो लेटर रहता है वो जाएगा Himachal Pradesh public service commission Shimla. तो ये प्रोसेस बहुत लंबी है और इन्होंने इतना टाइम लग, लगा दिया मतलब कि रूल्स के लिए, तो आगे का जो प्रोसीजर है वो भी लंबा है। तो इसलिए जो है लगातार आपको जो है वो रैली देखने को मिल रही है, सत्याग्रह देखने को मिल रहा है, क्योंकि अगर इस हिसाब से सिस्टम चल रहा तो इस साल तो क्लास थ्री की कोई भर्ती आपको देखने को नहीं मिलेगी। और कहीं ना कहीं बहुत सारे लोगों का ये भी कहना है कि जानबूझ के बदलाव करे जा रहे हैं, अदरवाइज़ अभी तक सारी वैकेंसी जो होती है क्लास थ्री की वो री एडवर्टाइज़ हो गई होती और सभी वेट कर रहे होते एग्ज़ाम का, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया और जानबूझ के ये चीज़ें डाल दी गई हैं ताकि हमें मतलब सरकार को और समय मिल मिल जाए। और यहाँ पे मेन मुद्दा ओपीएस के लिए बहुत सारे लोगों का कहना है कि ये चीज़ें जो है ओपीएस के लिए करी जा रही हैं कि कॉन्ट्रैक्ट पीरियड बढ़ाने के बारे में सरकार सोच सोच रही है, या सैलरी जो सिस्टम रहता है कॉन्ट्रैक्ट के दौरान, बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन मैंने आपको क्लियरली बता दिया कि क्या-क्या चीज़ें हो सकती हैं। बाकी आपके पास कोई इन्फॉर्मेशन है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हो। आई होप आपको ये Video अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, तो Video को लाइक कमेंट शेयर कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो फर्दर न्यू अपडेट्स के लिए।